कई लोग लोगों को ब्रमित कर रहे हैं कि टिकट तो मेरी जेव में है बाकी लोगों के साथ चाहिए तो मेरी अपनी माननता है टिकट तो अभी MP की भी नहीं छपी है अभी विदान सभा की भी नहीं छपी है अगर किसी की जेम है तो कोई पुरानी टिकट पढ़ी होगी नई टिकट तो किसी के पास है ही नहीं वहां रहते हुए सबसे अगर मेरे जीवन का सबसे अच्छा समय का हूँ तो रिजिस्टार PG&I चन्लिगड का है बजनलाल जी को महाविर परसाज जी को एक अपनापन इतना लगा तो महाविर परसाज जी ने बजनलाल जी से बात की यह तो अच्छा है और इनको कहीं ना कहीं आप अच्छे पत पर लें उसके बाद मुझे उन्होंने प्रो वाई सांसर लगा था उसके बाद चोजी बंसिलाल जी ने मुझे वाई सांस लगा दिया पूरे टाइम के लिए बजार में आना साइकल में चार बजे उठके आना और उन दिनों कुलफी तो कहता ही नहीं तो बरफ कहते थे जो बरफ आती थी बास की उसमें हम आते थे यहां से चार सो करीब बरफ ले जाते और उन दिनों पाच पैसे की बरफ हम गाउं में बेश देते स्कूल में जाना और वहां से अखवार जितने आते थे दूसरी रद्दी थी वो रद्दी ले करके उसको बाजारी बाव महेंगा बेचना तो जो उत्था मैंने बता दिया मैंने के हमारे यहां तो एक छपपर है फूसका और एक जो लकडी के बरंगे होते थे उन दिनों एक अच्छा मकान है हमारे गाउं में तीन जातिया है ब्रामन है यादव है और अरीजन है और एक ही कुईय से पाने पिते है यह मुख्यमंत जी बाउड माय थे और राविंदर जी भी थे मच पर थे मैं अकेला ही तो था जो पूरुमंतरी था सब स्टेज पर थे मुझे स्टेज पर बैठने की जगण नहीं दी गई मुझे टिकट नहीं मिली बनवायरलाल जी को मिली हर गाउं में हर शेर में बासन की शुरुवात और बासन का अंत मेरा ही होता था, उनको बासन का नहीं था ज़्यादा, हर गाओं में, तो मैंने मन से काम किया, उनके लिए, और उनको जिताया, मंतरी बने, और हुड़ा साब ने, जदी मुझे, हुड़ा साब मेरे ट्रस्ट में आये थे, जहां स्वामी कल्यान देव जी थे उस ट्रस्ट में आये थे, और आते ही वहां से मिझे साथ ले आये, अपने पार्टी जमान करवा लिए, पहला काम इन्हों ने आते ही, बस्टेंड सो वहां से उठा करके, बने पुर्चोक पर, जीटी रोड पर ले आये, आज बस्टेंड को बने हुए, साड़े तीन साल हो गए, एक भी बस उसमें नहीं आई, सीएच सी का जो पैसा लगा आया था, एक भी कमरा सीएच सी का नहीं बढ़ा, तीन कमरे बने हैं, वो कमपनियों ने अपने पैसे से बढ़ाए, वेलफेर स्कीम के तैक, मंतिरे का कोई सायोग नहीं इसमें, जो सीविलेज का पूरा मु का कूड़े का यार्ड, ओडिगाओं में बनाया है, उसमें तीसर दिन आग लगी रहती है, बावल का नहीं है वो, बावल का डंपिंग यार्ड नहीं है, बावल कूड़ा और कहीं डाल रहे हैं नमस्कार, मैं हूँ कोमल राव, आज हमारे साथ मुझूद है, बावल से पूर विधायक, डॉक्टर एमल रंगा, सर सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में डॉक्टर रंगा प्रदेश के तीन उनिवर्सिटीज में वाइस चांसलर रह चुके हैं, स्वास्थे मंत्री रह चुके हैं, और कई राजनीतिक दलों में इनके भागेदारी रही है आज इन से हम राजनीतिक पारिवारिक और सामाजिक कई मुद्धों पर बात करेंगे आपके शुरुवाती दोर से आज अपने इंटर्व्यू की शुरुवात करते हैं सुना हैं आपका बच्पन और आपका शुरुवाती दोर काफी कठिनाईयों में बीता आपको अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए ट्यूशन पढ़ाने पड़े बच्चों को आपको कुलफी बेजनी पड़ी रद्दी बेजनी पड़ी तो थोड़ा सा उस समय के बारे में बताईए कि कितना कठिन था वो समय कैसी परिस्तितियां थी उस समय हमारा परिवार मजदूर कर्सक्ष परिवार था पिताजी मिस्तरी थे तो ऐसे में जो हम छे बहन भाई थे उनका परिवार के लिए पालन पोशन करना उस मजदूरी से लिखाना पड़ लिखाई पढ़ाई करवाना तो बहुत मुस्किल होता है और मजदूरी भी कभी मिल गई कभी नहीं मिली लेकिन अपने पिताजी के साथ हम अपने पिताजी को काका कहते थे उनके साथ मिलकर के खेत में रहना खेत में सोना सुबह उठके उनका काम करवाना और फिर स्कूल जाना और छुट्टियों में मैं ये कोशिज करता था कि जो पूरी साल का खर्चा, कपड़ों का, जुत्तों का, वर्दी का, मैं घर भी ना बैठूं और मैं कोई ना कोई काम करूं, घर बैठने के आदत मुझे बच्पन से नहीं थी, छुट्टियां होती थी, कभी कहते भी लोगो भी तो कहता है नहीं तो बरफ कहते थे, जो बरफ आती थी बास की उसमें, हम आते थे, यहां से चार सो करीब बरफ ले जाते, और उन दिनों पाच पैसे की बरफ हम गाओं में बेस देते, उसमें गाओं की लोग पैसा नहीं देते थे, गाओं की लोग अनाज देते थे, त तो अनाज उन दिनों छुट्टियों में काफी अनाज इकठा हो जाता था उस बाहन में। दूसरा हर स्कूल का अध्यापक मेरे से प्यार करता था। तो आज जो अध्यापक जहां चले गए स्कूल की रद्धी इकठा करने का मेरा काम जाता था। स्कूल में जाना और वहां से अखवार जितने आते थे दूसरी रद्दी थी वो रद्दी ले करके उसको बाजारी बाव महंगा बेचना उसमें भी बचत हो जाती थी तो मेरा ये कई साल तक सिलसला हर छुट्टियों मैं कभी घर नहीं बटा तो वहां से वी सी बनने तक का सफ़र उसके बाद जब हमने दसवी की अहिर कॉलिज में आ गए अहिर कॉलिज में भी मुझे टीचर्स थे मैं बहुत रेस्पेक्ट करता था अच्छे वोलेंटियर्ज में गिना जाता था उनके साथ मिल करके काम भी करता था कैंपों में भी जाता था और याप यह मानिए कि मुझे बीए सेकंडियर में बढ़ते बढ़ते पूरे हर्याना का एनसस का कैंप मैंने अपने गाओं में गरुआ है यह नहीं पूरे हरियाना का जिसमें आपके पूर जितने कुर्ख्षतर इंविश्ट्री के अंडर कॉलीज थे और जितने भी पंजाब इंविश्ट्री के जो आते थे पूरे हरियाना का क्या लोगा है और उस से फिर मैं आगे पहुंच गया और मुझे NSS का merit certificate मिला पूरी स्टेट की तरफ से जिसकी एक अपने आप में पैचान होती है बीए करने के बाद फिर मेरे परिवार के लोग चाहते थे कि मैं नोकरी करूँ रेलवे में मैंने कई जगे इंटर्यू दिये रेलवे में मैंने कई जगे टेस्ट दिये जाते रहे इसी तरह से जो भी वेकेंसी नहीं कड़ती फारंबर ता घरवारों का यह था कि हम आगे आपको वहां के लिए क्यों अगर मैं पढ़ने के लिए कहीं जाओंगा तो वहां मैं ये मजदूर्यू गार शाद ना कर पाऊंगा इनी दिनों मेरी एक मुलाकात हमारे हिंदी के प्रोफेसर थे डाक्टर रामपत याद दो कभी हमें आहीर कॉलिजिंग पढ़ते थे उनसे मुलाकात बजार में होगी खैरतल के रहने वाले थे आप क्या कर रहे हो कैसे गोंग रहे हो मैंने खाँ जी बीए कारिजिंट आया है मैंने बीए पास कर लिया करवाले कहलें का आप आप नोकरी करो काम करो पढ़ा नहीं सकते उन्होंने सुजहाओ दिया कि आपके पास विशे क्या थे मैंने बताया मेरे पास संस्कृत थी यह सबजेक्ट थे कितने नंबर है संस्कृत में मैंने रहें 88% है तो कहले गए करक्षित्र युनिवस्टि सुरू में डाक्ट राजिंदर परशाज जब राष्ट पती थे उन्होंने संसकृत युनिवस्टि की स्थापना की थे उस समय से ले करके संस्कृत के विद्यारतियों को जिनकी फर्स डिविजन से उपर नंबर है उनको वजीफ़ा भी मिलता है किताबे भी मिलती है और जीरो फीस है कोई फीस नहीं लगती तो मेरा मनोबल बढ़ा मैंने सोचा यह तो होट अच्छी बात है होस्टल का नहीं मिलेगा तो दो लड़के कमरा बार ले लेंगे दर्म साड़ा ही महोते कोई खेतर में वो मेरे लिए प्रेणा के स्रोत रहे और मैं अगले दिन जो है कोई खेतर बस जाती थी बस में चला लिए ग्यार रपे किराया था उन दिनों बस जाकर के मैंने फारम भरा और फारम भरके मैंने वार दाखला में लिए बढ़ाई शुरू की तो उस दोरान शाम के टैम मैंने ये किया कि एक नैसनल पॉब्लिक स्कूल था वो लोग कोचिंग देते थे बच्चों को तो मैंने ये निरने लिया कि मैं दो गंटे वहाँ दिया करूँगा कोचिंग बच्चों को तो मैंने दो गंटे वो जुआन कर लिया वोष्टिल का वहाँ का खर्चा मुझे मिल जाता था और मैंने परिवार पे बहु ज़्यादा बढ़न नहीं लगा और इसमें भी मैंने इसिलाके के एक दो बच्चे हैं उनको भी मैंने साथ रखा उनको भी खाना मईं कहिलाता था कमरे में बना करके उनका भी बहु पढ़ाई का खर्चावा कुद किया आज वो भी डारेक्टर बने हुए ज्वाएन डारेक्टर बना हुआ कोई बने हुए है तो ये मेरी पढ़ाई का सफर रहा और पढ़ते पढ़ते मुझे एक बार BSF में टीचर की जोब मिल गी उन्ही दिनों मेरा UGC में एपलाई किया हुआ था मैंने फैलोसिप पीएज़डी करने के लिए मुझे फैलोसिप की चिठ्थे आ गी उन्ही दिनों फैलोसिप तीन सुरुपे पर मनता उसमें चार सुरुपे तनका थी तो मैंने यह सुचा कि पीएज़डी कर लेंगे तीन सुरुपे खर्चा मिली रहा है और क्या पता टीचिंग पर अपने घर के नदीग चले जाएंगे वहाँ से मैं छोड़ करके पीएज़डी करने लगे लगे है है पीएज़डी में हुआरे एक बंगाल के थे प्रोफिसर वटाचारी है उन जैसा विद्वान मैंने नहीं नहीं देखा उनकी हेल्प से उनकी साहता से और मैंने पीएज़डी करते करते में विश्विद्याले में उन देनों मेरी मुलाकात हमारे गुरु जी थे स्वामी कल्यांड देव जी और गुलजैर लाल लंदा से एक दिन मैं ऐसे ही पढ़ रहा था पेड़ के निच्छे बैठ करके ब्रमस रोट पे तो गुलजैर लाल लंदा जी और स्वामी जी पीछे से आ गए उन्हें देखा कि पढ़ाई कर रहे हूँ क्या कर रहे हूँ क्या पढ़ रहा हूँ क्या पढ़ रहे हूँ मैं पाणे ने की व्याकरन पढ़ रहा हूँ कहल अच्छा पर तो ब्रामन होंगे आप तो मिन न का जी मैं ब्रामन नहीं है मैं अरी ऐसी जाती से ब्लो करता हूआ गुलियालाल नन्दा जी और स्वामी जी बहुत प्रमावीत हुए और उन्होंने कहा कि आप रहते कहा हूँ मैंने बालमी की मंदिर में कमरा किरायप लिया हुआ है पंदरा रुपए में कमरा लिया हुआ था दो रहते थे हम तो कहते हैं जच्छा फिर मुझे मिलना कवाओं आजाना सुवे मैं तो पांस बेजे उठ जाता हूँ जब आओ मैंने सुचा कि इतना बड़ा संत है मिलने के लिए कह गया तो मुझे सारी रात मिलने की ही वो रही भावना सुबह मैंने साइकल उठाई खेस था सफेद खेस ओ डर मैं उनके पास साड़े चार बजे पहुँच गया उनकी कमरे के लाइट जड़े हुई थी मैंने खट-खट आया तो कर लगे आप मैंने कह बाराजी कल आपने मेरे को कहा थाने के लिए क्या बज़ा है मखरी साड़े ओहो आप तो समय के इतने पावंद मैंने तो पास बजे साड़ चार आगे, कैसे आया आप मैंने काई, साइकल साया था वाब बैठ करके जो बाते मैंने आप से हुई ये सारी बाते, उन्होंने मेरी शिक्षा के बारे में, परिवार में कितने बेहन भाई हो, मकान कितने है, कमरे कितने है तो जो उत था मैंने बता दिया मैंने के हमारे यहां तो एक छपपर है फूसका, और एक जो लकडी के बरंगे होते थे उन दिनों एक अच्छा मकान है, उसमें हम रहते हैं, और हमारे गाउं में करीब सो सवा सो भर है और एक ही कुवा है हमारे गाउं में तीन जातिया है ब्रामन है, जादव है और अरीजन है और एक ही कुवें से पाणी पिते है और जब किसी के यहां शादी बया होता है, पूरा गाउं बैठ करके एक ही ख़ना खाता है और वो हमारे यहां आते हम उन्हें के आजाते है तो उनको कुछ बेरी बाते ऐसी लगी कि आज के समय में इतना जाती वादर ये चीज़े हो नहीं सकती तो कहने लगे जम में उठने लगा कि कल मा आपकी गाउं चलूँगा मेरे लिए तो ये हो गया कि भी कल ये गाउं में जाने की कह रहे और मेरे फादर सुबेरी आठवी मजदूरी पे चले जाते हैं और चाचा ताउ सब चले जाते हैं कौन मिलेगा मेरे ये बड़ी मुस्किल होगी कि भी किसको कहूं मैं ना कोई टेलिफोन ब्या उस्ताती कुछ नहीं था और उन दिनों उनको बाउज जी राम जी डिफेंस मिनिस्टर होते थे उन्होंने एक पुराने जीप जो स्वामी जी को देख करके समाज सेवा नंदा जी के और उनको एक जीप दी हुई थी वो तो सुबही जीप लेकर के चार बज़े चल पड़े अब मैं किसको कहता मैं कभी जो मिलेंगे मिल जाएंगे जैसा होगा पर वो इच्छा घर आये फादर भी नहीं थे लेडीज थी वो मैंने अपना मुछपपर दिखाया मैंने वो बरंगे का कमरा दिखाया उसमें चुए गोम रहे थे उपर जाते हैं जैसे उस समय उनकी उमर करीब अठान में साल थी तो उनकी ये थी कि जब किसी के जाते थे वहां कुछ नहीं लेते फिर जब गाड़ी में बैठने लगे तो उनने कहा कि यहां राव बिरंदर मुख्यमंत्री बने थे मगाहाजी तो वो बनते की ही शपत लेने के बाद पहले मेरे पास आये थे और उनके साथ एक उनकी बैंड थी वो है भी मैंने के जी रास्ते में यह आसरम और आशरम में रहती है चलो मिलके चलो आप़़गा तो हम आशरम में पूरा वन है देखाओ का शाद आप लोग अन जंगल है जंगल में हम उनके आख पहुंच लिए बाई जी कहते थे हम उनको बाई जी को मैंने नमस्ती किया बाई जी ने एकदम उनको पहचान लिया महाराज जी आप चरणों में आप बिना सुच ना किये कहने ही मुझे तो ये नहीं पता था कि आप यहां रहते हैं वहाँ पूरा उन्होंने चेतर देखा वन देखा जो वहाँ बढ़ा हुआ है राउतुला राम जी की समाधी बढ़ी हुई है और महाराज परमानंदक जी की है राउलबीर सिंग्गी है हाल है सत्संग बवन है वो तालाव है वो सारा बाई जी ने उनको दिखाया लेकिन जब उनोंने वही दूद काफर किया तो उनोंने वही ने मैं दूद की पैया नहीं उनोंने और वापस उस दिन के बाद फिर सुमी जी को यह लगा कि ये समय का पाबंद है और जो कहता है उसमें 0% भी उनको जोटने पेली और जैसा मैं सेलफ मेंटता लगा उसके बाद मेरी मुलाकात नंदा जी से उनसे बराबर होगी शाम को मैं मिलने लग गया पढ़ाई के खतम करने के बाद शाम को चला जाता नंदा जी रात को चिथ्थियां लिखाते पोस्ट कार्ड होता था स्वामी जी चिथ्थि लिखाते रोज का रूटीन बन गया कि डेली जानार बेस्ती चिठ्थियां लिखवाने हैं आदी चिठ्थी में खुदी लिखते था ता मुझे पता था कहां से सुरुआत करनी है क्या करना है वो सुरुआत करके चिठ्थियां लिखते हैं करीबी में आ गया और नजदी के में आ गया जब गुलजियारलाल नंदा जी कुरक्षित्र के आपका समय बहुत ज्यादा लग जाएगा लेकिन कुरक्षित्र के वो पहले चेरमें थे डवलिम्मेंट बोड़ के और जब 1922 में तीर थियात्रा करने के लिए गुलजियारलाल से बसों में बैठ करके कुरक्षित्र आये थे उन्हों ने जब कहा कि यहां ब्रम सरुक किताब हमें लिखा हुआ है में एक दूत में वरनन है कालिदास ने जिकर किया है कि भी यहां एक सरुवर है जिसमें पिंड़दान किया था कोरों ने पानों जो इतनी भी हुए थे त का कि मैंने तो इसका जिर्णोधार करना है और जब तक इसका जिर्णोधार नहीं होगा मैं यहाँ से जाऊगा कुरुक्षित्र से दो वार लोकसभा के चुनाव लड़े दो वार सांसद रहे और कुरुक्षित्र को उन्होंने करम भूनी अपनाया जो आज वर्तमान स्वरूप में ब्रमसरोर देख रहे हैं यह उन्ही की देन है और बंसिलाल जो जिसे कह करके काफी उन्होंने गरांट ली और वो काम किया और उसके बाद शाम को रो जाना पेवा में कैथल में देहात में शराब बंदी के खिलाब काम करते थे देहेज प्रिता के कराम काम करते थे इन्ही के बारे हम परचार करने के लिए स्वामी जियोरो दोनों जाते थे उनके साथ रहे करके फिर थोड़ा सा धार मे काफ ध्याठती में चले, मैं अपने पढ़ाई करता रहा बीच में उनिवस्टी में मैं हिंदिया ध्यापक लग देया हिंदिया ध्यापक लगते-लगते वहां AR की पोस्ट थी तो AR की पोस्ट में जो है मैंने अप्लाई किया तो मुझे AR लगा लिया गया Assistant Registrar लगते-लगते में मेरा बराबन नंदाजी से उनके हाँ हर संडे को आना जाना रहता था उसके बाद प्रमोशन हो गया डिप्टी रिजिस्टार बन गए फिर एक बार रिजिस्टार की पोस्ट निकली चंडीगड की मैंने अप्लाई कर दिया तो PG&I चंडीगड में मेरा सेलक्सन हो गया और मैं PG&I चंडीगड में रिजिस्टार चला गया वहां रहते हुए सबसे अगर मेरे जीवन का सबसे अच्छा समय का हूँ तो रिजिस्टार PG&I चंडीगड का है जिसमें सुबह उठते ही सबसे पहले मेरे यां मरीज एम्बूलेंस आ जाते थे रोज आना बीस से पच्चीस मरीज डेली किसी के साथ P.N. को भेज़ दिया किसी के साथ कलर को भेज़ दिया किसी का टेलिफोन कर दिया किसी की चिट बना दी रोज आना बीस पच्चीस मरीजों को रहा दिलवाना मेरी आत्म से दुस्टी थी उन दिनों चोजरी बजनलाल जी मुख्यमंती थे वो भी जितने मरीज थे बेजते थे जो भी आता है मेरे को टेलफोन डारेक्ट भी करने लग गए कि भी माविर परशाज जी गवर्नर थे वो भी आते रहे उनको भी मेरी डूटी थी वी आई पी कोई बाता था उनको दिखाना उनका कोडिनेट करना तो एक उनको बजनलाल जी को माविर परशाज जी को एक अपना पन इतना लगा तो माविर परशाज जी बजनलाल जी से बात की यह तो अच्छा है और इनको कहीं ना कहीं आप अच्छे पत पर लें उसके बाद मुझे उन्होंने प्रो वाई चांसर लगाया था प्रो वाई चांसर मैंने जोईन किया अक्टूबर 2015 में उसके बाद एक साल के बाद जो वाई चांसर थे वो रिटायर हुए है और मुझे वाहिशांस का चाहते हैं। उसके बाद चोजी बदसिलाल जी ने मुझे वाहिशांस लगा दिया। पूरे टाइम के लिए। अब थोड़ा सा आपके राजनितिक करियर की बात करते हैं। ऐसा सुनने में आता है कि आउम परकास चोटाला ने आपको आपके आवास पर आकर टिकेट दी थी। उससे पहले किसी को अंदाजा भी नहीं था कि आप चुनाओ लड़ेंगे। इस बात में कितनी सच्चा है। ऐसा है कि मैं कुलपती कुरुक्षित्र विश्विद्याले के नाते आराम से काम कर रहा था, मुझे चार-पांच साथ हो गए थे। तो 24 जन्वरी 2000 को मुझे मुख्य बंतरी का टेलफोन आया। मैं का जी कोई बात नहीं जब इलेक्षन होंगे तो यहां से छुट्री लेकर के जहां भी कहोगे। स्टूडेंट भी मेरे हैं, टीचर्स भी हैं, इमदाद करेंगे, काम करेंगे। तो कहता कि नहीं हम तो आपको ही लेना चाह रहे थे। मैंने का जी ना तो मेरा राजनिति वो है इच्छा है और नहीं मेरे राजनिति में जाने की वो है। और मैं तो लिखाई पढ़ने करने वाड़ा आद्मी हूँ और मैं नहीं तो मैंने उनको मना कर दिया। अगले दिन उन्होंने राज़पाल से बात की राज़पाल से बात की 26 जद्वरी का दिन कैथर में राज़पाल का प्रोग्राम था और शाम को चार बज़े एटोम होता है। तो अगले ऐटोम में या जाना ही जाना था। उसमें तो कोई काड़ भी आता था बुलाते भी ते जाते ही थे। तो मैं पहुँचा, वहां एट होम का जो टाइम होता है, उनका साधे चार बिजे कास पास होता है, मैं भी सवा चार बिजे पहुच गया, तो एट होम में मुख्य मंत्री पहले आते हैं, राजिपाल बाज में आते हैं, लेकिन मुख्य मंत्री पहले आकर के सीधे रेस्ट ना बहा गया तो पुलिस वारे सारे डेस पी खड़े कैसर आपको दिंजार करें बुला रहे हैं आपको तंदर मैं का पता नहीं क्या वाज मुझे ये ध्यान नहीं था कि भी जो बात हुई थी वो करेंगे ऐसा कुछ मुझे मुझे मौदे को नाराज कर दिया मैं का जी हाँ टेलिफोन हाय था और मैं का जी मेरा तो राजनिती में कोई वीचार नहीं है मैं तो पढ़ाई लिखाई करने वाड़ा आद में पुस्त के लिखता हूं काम करता हूं इन्होंने चुनाओ की कही मैंने का भी ना तो मेरे पास पैसा है और नहीं मेरा चुनाओ का तो ये बात हुई थी नहीं ये मुख्यमंत्री जी रहे आपको पैसा भी देंगे और आपने चुनाओ लड़ना है फिर मैंने का जी जहां राजी के दो-दो मुख्या बठ्टे हूं उनके सामने मेरा बोलना ठीक रहता और जो आपका आदेस है मेरे शिर्माथ से जैसा का हो अगर जो मैं पहुचा ही था उस समय S.P.C.I.D. का टेलफोन आया कैजि आप कहा हो मैं का मैं घर पे हूँ कुर्क्षित जिनुस्टी में कि मुखमंतरी जा रहे आपके यां अब मैं तो पहुचा ही था फिर कहीं याओ रेश्टाउस में के नजदी की था मैंने बुला कर चाय वगरा की वगर पे बहुस्ता करवा दी और जो 10-20 डीन थे पिये थे सेक्टरी थे सबको कह दिया भी डीन टीचर तो होने ही चाहिए तो डीन प्रोफेस्टर इनुस्टी के सबादे सम्मान में सबको बौका दिया रेश्यू किया तो ऐसी सोफिप जैसे हम और आप बठे थे तो कहने लगी कि अब आप आपको खर्चा भी देंगे आपको टिकेट भी देंगे और आप जा करके सुनाव लड़ो आपको टिकेट दे दी मैं यह समझाओ घर दे दी जाओ ऐसा भी सुनने में आता है कि इन एलो की हरे रंग की पगड़ी आपने हुड़ा के पैरों में रख दी थी इसके पीछे क्या बहावना थी ऐसा हुआ भी नहीं था ऐसा हुआ नहीं था तो ये केवल अफ़वार पहली बात थी कि मैं कोई पगड़ी पहनता नहीं था जो मेरे फोलोवर थे पांच साथ वो जब हरी पगड़ी पहन करके जाने लगे तो खुड़ा साथ ने का भी आप तो कांग्रेस में आए हो तो उन्होंने वो पगड़ी सेंटर टेबल पर रखी थी कैजी ठीक है हम आज से आपकी पगड़ी पहन लेते हैं वो पहन करके उन्होंने दूसरी पगड़ी पहन ले अब वो चरणों में रखने की बात को हो या जो भी को हो ये बाहुता बीजेपी के बाद अब आपका फिर से कॉंग्रेस में जाना हुआ इसके पीछे क्या रही पार्टी से आपकी विचार धारा नहीं मिल पाई या फिर टिकेट का नाम है ऐसा है कि टिकेट ना मिलना ये बात नहीं थी अगर ऐसा होता तो मैं तुरंट बीजेपी कंडिडेट को छोड़ देता जिसको टिकेट देती मेरा अपना एक असूल है कि जिस पार्टी में रहूं जब तक रहूं उस पार्टी के खिलाफ में कोई काम नहीं करता मुझे टिकेट नहीं मिली बनवायर लाल जी को मिली हर गाउं में हर शेर में बासन की शुरुवात और बासन का अंत मेरा ही होता था उनको बाशन का नहीं था ज़्यादा हर गाओं में तो मैंने मन से काम किया उनके लिए और उनको जिताया मंतरी बने और साथ रहे हम लोग लेकिन मैंने आपने परसंड किया है कि आपने क्यों छोड़ी मैंने इसलिए छोड़ी कि भारतिय जंता पार्टी वरकरों को सम्मान नहीं देती मुख्य मंतरी जी बावड माय थे और राविंदर जी भी थे मंच पर थे मैं अकेला ही तो था जो पूरू मंतरी था सब स्टेज पर थे मुझे स्टेज पर बैठने की जगह नहीं दी गई और मैं निच्चे आ करके बिल्कुल उनके सामने बैठ गया मुझे ना तो मुख्य मंतरी नहीं हमारे मंतरी डक्ट बनवारिलाल जी ने उनको तो ये था कि मैं तो उनके साथ घुमाऊ रात और दिन किसी ने मेरे को मंच में बुलाने के लिए नहीं का मैं पर भी कुछ नहीं चलता रहा सिर्सला जिला प्रांत अनुसुचित जाती की मिटिंग हुई अब मैं ये समझता हूँ कि प्रांत में तो मैं पड़ा लिखा भी ऐसी से भी हूँ तो मुझे तो बुलाएंगे उसमें मुझे नहीं बुलाया गया उसके बाद जिले में अनुसुचित जाती की मिटिंग हुई उसमें भी मुझे नहीं बुलाया गया मैं मुख मंतरी जी से मिला मैं नहीं का जी मैं पार्टी में काम करना चाहता हूँ माना मुझे गाड़ी चाहिए ना मुझे गोड़ा चाहिए ना तनखा चाहिए मुझे तो आप कम से कम ऐसी से का काम दे दो ताकि मैं हर जिले में मेरे तीन-तीन सो आदी में मैं आपको यूनिट त्यार कर दू नहीं आपसे तो फाइदा लेंगे आप से तो काम करवाएंगे च्छै मेने निकल गए फिर मिला नहीं हम सोच रहें करेंगे साल निकल गया मिलने जाओ नमस्ते का टाइम नहीं मिलने का टाइम नहीं मेटिंग होती है यहां मतलब मुझे लगा कि मेरी उपेक्षा से की जा रही है और मेरा पुराने संबन थे हुड़ा साब से तो मैंने उस वज़े से मैंने भारती जंता पार्टी को छोड़ करके और हुड़ा साब ने इज़दी मुझे हुड़ा साब मेरे ट्रस्ट में आये ते जहां स्वामी कल्यान देव जी थे उस ट्रस्ट में आये थे और आते ही वहाँ से मुझे साथ लिया अपने पार्टी जमान करवा लिए ये मेरा बीजेपी छोड़ने का था मुझे किशी से कोई जगडा नहीं है मेरा किशी से कोई वो नहीं है लेकिन जिस आदमे को उचित सम्मान जिस जगह पर ना मिले तो उसको रहने का फायदा है इस वज़े से मैं बीजेपी को छोड़ा था अभी आप कॉंग्रेस में हैं कॉंग्रेस में अंदर ये तीन गुठ है एसार के गुठ है, हुड़ा गुठ है, एक और कैप्टन अजै सिंग यादव है वो तटस्त हैं सब के साथ, आपकी क्या रनीती होगी देखिए मैं राहूल गांधी जी, खड़गे जी हमारे राष्टी अध्यक्स है प्रदेश अध्यक्स चोदरी उदेवान जी है प्रदेश परभारी कांग्रेस के दिपक बावरिया जी है और जो भी कारेकरम पार्टी के आते हैं उन कारेकरमों को, उन कारेकरमों में मैं रात और दिन लेकर के ये दिखाता हूँ कि मैं पार्टी के कारेकरमों को स्रेच चड़ा रहा हूँ पार्टी के लिए काम कर रहा हूँ और मैं ये कहता हूँ कि इस गुटबाजी से परेहो करके पार्टी रहुल गांदी जी की पदियात्रा के बाद पार्टी अच्छे उसमें आई है और उसको गती दी है जो दिपुपंदर सिंग उड़ा ने दिपंदर उड़ा ने जगे जगे गूम करके हर लोग समा चेतरे में गूम करके विधान एक महूल ऐसा हो गया कि वास्तों में कांगरेस का एक अच्छा जनाधार हो गया और उसमे कांगरेस पार्टी सत्ता में आएगी कांगरेस पार्टी का मुख्यमंत्री बनेगा तो हमें कुछ मिलेगा अगर पार्टी ही नहीं आएगी तो हमारा काम करना सब बेकार है इसलिए मैं जहां भी बैठता हूं सब से कहता हूं इन चीज़ों को भूल करके आप पार्टी के लिए काम करो, पार्टी को लेकर किया हो, पार्टी आ जाएगी तो आप सब मुख्यमंत्री बन जाएगे, आप सब मंत्री बन जाएगे, आपको पूरी रहत मिलेगी, तो मैं इस भावना से काम कर रहा हूँ, क्या आप ये मानते हैं कि राव इंदर जीत का भाजपा में जाना कॉंग्रेस के लिए अच्छा नहीं रहा, उसके बाद कॉंग्रेस अप नहीं आ पाई, देखिए, राव साव, राव इंदर जीत सिंग अपने आप में एक संस्था है, तो किसी भी संस्था को कोई संस्था से छोड़ने से एक बार तो नुक्षान होता है, और कई बार उस नुक्षान की भरपाई नहीं हो पाते हैं, लेकिन जिस आदमे ने जाना है, तो दूसरे लोग तो जो हैं अपनी सामर्चता के हिसाब से काम करते हैं, और कर भी रहे हैं, अब राव साव बीजेपी में उसके बावजूद एक लहर आ गई है, कांग्रेस के उनके बगरी तो आई है, तो यह आप लगा लीजिए, च्छे साल की मेनत लगा लो कांग्रेशियों की, या च्छे साल या जो बीजेपी के विरुद एक लहर लगा लो, एंटी इंक्यमेंसी लगा लो, एंटी एस्टेबलिशमेंट लगा कैसे भी लगा लो, आज ये महुल है कि राविंदर जीच सिंग हाला कि बीजेपी में है, उनके बगर भी यहां कांग्रेस का प्रणा पूरे प्रदेश में एक बारी पुढ रहा है, अब यगर चुनावी तैयारी देखते हैं, तो कांग्रेस एक लंबे समय से एक दशक हो संगठन नी बना पाई है, इसके पीछे क्या वज़ा है? अन्वारी लाल, वो दावा करते हैं कि उनके पास विकास कारियों के एक लंबी सुची है, जनता के बीच आप उनके लिए क्या उनके कामों की क्या खामिया लेकर जाएंगे, और अपने क्या वादे के जिससे जनता आपको चुन है? हमने भी जो हो उसका हलके के लिए चाहे जितने भी काम किये हों, उनकी भी एक लंबी सुची है, लेकिन काम किये वो भी साल पहले के बात है, स्कूल अपग्रेड किये, ये किया, जो भी काम किये, और जहां तक वरतमान हमारे मंतरी जी है, पांच साल तक काम अधूरे रहे, सारे अधूरे रहे, ये कहा कि भी पांच साल में तो काम होते नहीं, तो लोगों ने एक मौका इनको और दिया, कि भी चलो आप जो काम करें कि समय कम है, ये पूरा पांच साल दिया, लेकिन उन प पेक्षाती उस हिसाब से काम नहीं हुआ पहला काम बावण के बीच में शकुतला भगवाड़ा जी हमारे मंतरी थी उन्होंने तीन चार एकड की जगह बस्टेंड के लिए चार दिवारी बनवा करके रखी पहला काम इन्होंने आती बस्टेंड सो वहां से उठा करके बने प बस उसमें नहीं आई और उसके बाद मनिपूर का पूल बनना सुल कर किया है जब आप ये काम था तो पूल पहले करते और बस्टेंड बाद में करते दूसरा जो कांग्रेस के समय में पांच बजे दिल्ली की बस जाती थी शे बजे चंदिगड की जाती थी साथ बजे बस बावड में से जाती थी आज कोई भी बस ना दिल्ली की ना चंदिगड की कोई बस नी जाती साथ बजे लोकल बस रिवाडी की चलती बावड से मेरी ये माननता है कि इनोंने पहले सीटी बस टैंड बनाना चाहिए था वहां से बसे उस बनिपूर बनाया है उसको अंतराज ये बस टैंड बनाये जो बनाना चाहिए और वहां लोकल बस टैंड बने लोकल बसे काने से वहां से वहां जाये लिवाडी जाना हो वहां तक से आगे और उस दायरे में 20 किलो मेटर के दायरे में लोकल बसे वहां से जानी चाहिए पहली तो ये है कि ये विवस्था करनी च और पूरा स्टाफ जो जियत किया था, नो साल होने जा रहे हैं, आज तक कोई SMO की बर्ती नहीं हुई, ऐसी CHC हरियाना में अकेली है, जहां कोई महिला डाक्टर नहीं है, CHC का जो पैसा लगा आया था, एक भी कमरा CHC का नहीं बढ़ा, तीन कमरे बने हैं, वो कमपनियों ने अपने पैसे से बढ़ाए, वेलफेर स्कीम के तैक, मंत्रे का कोई सायोग नहीं इसमें, कि भी मंत्री जेने कोई कमरे बनवाए हो, कोई CHC में हेल्प की हो, या कोई और प करके वहाँ बना दे, तो कम से कम मोर्चरी के जो accidental case, dead body आती है, वो लोगों के बीच में खून से लस्पत तो ना आए, तो ये जो छुटे-छुटे काम करने के थे, ये डॉक्टर के बताया, मैंने SMO है नहीं, तो ये चीज़े देखनी चाहिए, जहाँ पर शिक्षा की बा का चार्ज है, खरखडा, ये दोनों कोलिज, आपका गुरावडा, आप मुझे बताईए उसकी प्रात्विक तक क्या रहेगी, गुर्गावा से आती है, अब गुर्गावा से आती है, तो खरखडा जाएगी, या बावर जाएगी, या लड़कियों का कोलिज में जाएगी कि या वहाँ जाएगी हमारे वहाँ तिहाड़ा में हमारे बहुत पंड़जी थे दानवीर उन्होंने भूमी दी थी लड़कियों के कालिज के लिए और उन्होंने एक कंडिशन लखी थी कि लड़कियों का कालिज बनेगा अगर मेरी मा के नाम से बने तो मैं जितने भी पां पंदजी का नाम तक किषी में न स्टेज में ना बिठाया, सामने निचे बढ़ा ना तो उसका धन्यवाद किया, इस तो यह चीजे हैं जो आदमी करता है उसको सामने लाना, समाजिक दानवीर को सामने लाना, यह हमारा कर्तविय बनता है, हमारा फर्ज बनता है, अब वो कहता है, भी मैंने इतना बड़ा काम क्यार, मेरे मुख्यमंतरी के साथ में निए पठाया, मेरे गाउं मेरे स्टेज में बढ़ाया तो लोगों ने इस चीज़ को महसूस किया अब वहां बिल्डिंग बन रही है गाउं में मेरा बराबर जाना होता है आज तक कोई प्रिंसीपल कोई डिप्टी डारेक्टर कोई भी उस बिल्डिंग को देखने नहीं गया कोई तो जाए कॉलिज की बिल्डिंग बन रही है कोई तो जाए दूसरा हमारे हाँ शिक्षा में आज टेक्निकल जमाना है आज टेक्निकल जमाना है उसके लिए आई टी आई पॉल्ट टेंडिक होना बहुत जरूरी है जो ये रिक्वार्मेंट भेजते हैं अपनी कंपनिया है कंपनी वाले रिक्वार्मेंट भेज कि हमें इस टेड का आदमी चाहिए, इस टेड का चाहिए, इस टेड का चाहिए. तो मैं यह समझता हूँ, इन सब के बावजूद यदि वहाँ बावल में ITA या बावल में पोल टेकनिक कॉलेज हो, तो कम से कम इन कंपनियों की जरूरत को पूरा कर सके, जिस ओर मंत्री जी का ध्यान आज तक नहीं गया है खेल स्टेडियम से जाने का आने का रास्ता नहीं है आपका भी देख ले जाकर के कोई जाता नहीं जाने का रास्ता नहीं है चला निकलने का रास्ता नहीं है स्टेडियम के पास पारकिंग हो आने जाने का रास्ता हो कोच हो एक भी कोच नहीं है मैंने खुद अपने पैसों से मैंने खुद महामईम राज़पाल पहाड़िया जी को बुला करके एक ग्रासी ग्राउंड तैयार किया गौर्वर्मेंट सीनर सेकेंडी स्कूल का जिस पर नएस इंडिया लेवल हमने फुटबाल मैच करवाए आज ग्रीनरी है आज उस वो लोग देखने आते हैं कि कैसा ग्रासी ग्राउंड है तो यह चीज़े काम करने की खिलों को बढ़ावा देने की है खिलों के बढ़ावा देने के लिए क्या हो रहा है क्या चल रहा है दस साल से आइ आप मंत्री हैं, यहां के केंद्रीय मंत्री हैं, आप उस medical college के लिए, आप यहाँ रिवाडि के लिए किया किया कुछ तो करते हैं, एमज की जो बात आ रही है, कहते हम एमज लिए आए हैंगे, एमज अपनी अपनी जगे हैं और एमज आएगी, अभी तो भू सरकार ने एमज मंजूर कर दी, आप MVBS की कक्षा लगाई है, अभी बावल में आपने रेल्वे क्रोसिंग देखा हुगा, पूल बना है, जिस दिन उस पूल के उपर से चार ट्रक भी चल गए, पूल बैठ जाएगा, आपको पता होगा करवनों को समय में जो डाइवर्ट किय जब दस टायरोवाड़ पूराने लगे थे, वहां मंतिरी मोद ने रुकवा दिये थे, इसके उपर से टायरोवाड़ ट्रक नहीं आना चाहिए, टायरोवाड़ ट्रक नहीं आने चाहिए, उनका रूट डाइवर्ट कर दिया, आज वहां इतना कमजोर है, जैसे पालिका प पहले, 61 करोड रुपया लगा था, सडकों के लिए, सीटी, सिमेंटिड रोड के लिए, आज सारी रोड जल जल हो गई, जबकि टेंडर में, एगरिमेंट में ये लिखा हुआ है, कि इनकी मियाद 15 साल की रहेगी, तो आप चार साल बाद दुबारा रेंडर दे दिया आपने, आप दुबारा उनकों बढ़ा रहे हैं, क्यों बढ़ा रहे हैं दुबारा से, आज पानी कहा है, बरसात का पानी, आज बरसात हो जाती है, तो पानी की निकासी, आज तक पानी की निकासी नहीं हुई बावल में, अब वो इन्होंने civilize treatment plant लगाया है civilize treatment plant कम से कम भी तो दस जगे से बैठ करके पाई पे लिएक हो गई ठीक नहीं हो रही सहर में रोज आना शिकायत आती है ठीक हदा रहता है फिर खोदता है फिर ठीक करता है तो जब आपने जो civilize का पूरा मुकमल महकमाईन के पास है तो तूटके से गया तीन साल भी बने नहीं हुआ तो तूटके से गया और सबसे बड़ी जो हमारे बाउड में इस कार्यकाल में मंत्री मोदे ने की है वो ये भूल हुई है मानिस्तर का धरवेडा का इवन दूरिवाडी का डंपिंग यार्ड बदबू का कूडे का यार्ड और डिगां में बढाया है उसमें 3 दिन आग लगी रखती है बावेड का निए वो बावल का डंपिंग यार्ड नीए बावड कूडा और कहीं डाल रहे है उनको अलाउड दी है, वहाँ पर दूसरों लाकर के कूड़ा डाल रखा है, और जिस समय वो बात हुई थी, ये कहा था मंत्री जी ने, इसकी चार दिवारी बढ़ाएंगे, और डंपिंग याड के चार दिवारी होगी चारो तरफ, और चार दिवारी के बाद, फिर यहाँ डिजास्टर मैंनेजमेंट के एक मशीन लगाए जाएगी, जो कूड़े की सफाई करके, और लोगों कोर बद, आज वहाँ सांस लेना, आज पास तबी तिवी की बिमारी होगी, आज वहाँ जो धुआ चल रहा है, आज पास के गाउं के लोगों के मुद्दा ही ही है, इस अभी आने वाले चुनाव में, रंगा जी की क्या दर नीती रहेगी है, और टिकेट के कितनी उमीद लेके चल रहे हैं? अगर किसी की जेम है तो कोई पुराने टिकेट पड़िया होगी, नई टिकेट तो किसी के पास है ही नहीं, और जो टिकेट की बात आएगी, वो जब चुनाओ कभी आएगा, तब बात आएगा, आज टिकेट की कोई बात दिया, हमारा काम है, टिकेट मिले ना मिले, में काम करने का यह रहा कि मुझे 6 साल के लिए कुलपती बनाया गया अगर आप इधायक बनते हैं तो बावल की जन तब क्या देंगे देखिए जो बेकाय दिया इस मंत्री जी की हमारे वर्तमान मोदे जी की मंत्री जी की मैंने जो गिनवाई है उनको दुरुस्त करना पहली सीटी बश्टेंड बनवाना मेरी गता ट्रॉमा सेंटर फिर इधायक बनाया जै कि एक त्रोमा सेंटर जो बन रही है जो अपड़ी जग हैं लेकिन राजी की तरह से जो मेडिकल कोलिज की बात चलिया आ रही है उसके लिए मैं पुर जोर प्रियास करूँगा कि जिले में मेडिकल कोलिज भी हो जहाँ पर नर्सिंग का कोर्स हो दूसरे कोर्स हो इस तरह के विवस्ता हो ऐसे ही स्कूल में स्टाफ पूरा होना चाहिए प्रिंसिपल आए टीचर्स आए, एजुकेशन सही हो और जो विकास के लिए जो ये निर्मान हो रहा है जो आज कल जो बेकाएदिया है 61 करोड लगने के बावजूद भी आज सड़क लेकर रही है सारा हो रहा है, इसको सब को दुरूस्त करना और सब को लेकर के साथ चलना सब के साथ मिलकर को यहां कोई पार्टी जाती धर्म की बात नहीं यह सब को साथ लेकर के बावर के लोगों को बठाओ सबी पार्टीयों को लोगों को बठाओ और उसमें प्रात्मिक्ता बनाईए मुझे क्या करना है आप कोशीसी कर सकते हैं, पूरा करेंगे मुखमंतरी से मिलेंगे, जिस से मिलेंगे, करवाएंगे काम हरादमी चाहता है कि काम हो और काम होना भी चाहिए धन्यवाद सब्सक्राइब बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके